आइए हम मत्ती अध्याय पंद्रह आयत सात पर जाएं।
7절의 말씀 보시면 외식하는 자들아
हे कपटियों, यशायाह ने तुम्हारे विषय में यह भविष्यवाणी ठीक ही की है।
잘 예언하였도다.
ये लोग होठों से तो मेरा आदर करते हैं, पर उनका मन मुझसे दूर रहता है।
이 백성 나를 존경하되 마음이 멀도다.
परमेश्वर उनकी उपासना को कैसे मानते हैं?
사람의 계명으로 가르치는
और ये व्यर्थ मेरी उपासना करते हैं, क्योंकि मनुष्य की विधियों को धर्मोपदेश करके सिखाते हैं। यीशु ने कहा कि वे परमेश्वर पर विश्वास करते हैं, परंतु उनकी उपासना व्यर्थ है। परमेश्वर ने यह सीधे तौर पर कहा था जब वह 2000 वर्ष पहले इस पृथ्वी पर आए थे, चूंकि तुम मनुष्य द्वारा सिखाए गए नियमों का पालन कर रहे हो, तो तुम्हारा विश्वास तुम्हें स्वर्ग के राज तक नहीं ले जा सकता।
그 모든
तुम्हारा विश्वास पूरी तरह से व्यर्थ है। यीशु ने उन्हें इसके प्रति जगाया।
아니라 주고 있습니다.
लेकिन आपने और मैंने मसीह आन सांग होंग और हमारी स्वर्गीय माता नई यरूशलेम को ग्रहण किया है, जो इस पृथ्वी पर उतर आए हैं।
영접
तो क्या हमारा भविष्य उज्जवल और महिमामय नहीं है?
지금 열려 있지 않습니까? 하나님의
जो कुछ हमने सीधे परमेश्वर से सीखा है वह जीवन का मार्ग है।
사는 길입니다.
यह यशायाह अध्याय दो में दर्ज है। हम मीका अध्याय चार में भी इसी भविष्यवाणी को लिखा हुआ देख सकते हैं।
그대로
यह कहता है, परमेश्वर हमें अपने मार्ग सिखाएंगे कि हम उनके पथों पर चलेंगे।
배우 나가자.
तब वह कौन सा जीवन का मार्ग है जिसे परमेश्वर ने हमारे लिए खोला है?
길을 하나님
परमेश्वर ने नई वाचा का फसह और नई वाचा का सब्त उन लोगों को दिया है जो लगभग 2000 वर्षों से परमेश्वर की आज्ञाओं का पालन नहीं कर पाए थे।
가까운 세월 이야기
परमेश्वर ने सभी नियमों और विधियों को पुनर्स्थापित किया और उन्हें अपने संतानों को सिखाया।
이렇게 고스란히
हमें उनकी सभी शिक्षाओं का वैसा ही पालन करना चाहिए जैसे वे हमें दी गई है।
살아야 되겠습니다.
मत्ती अध्याय पंद्रह के अनुसार परमेश्वर की आज्ञाओं को मानने वालों और मनुष्य के नियमों को मानने वालों में बहुत अंतर है।
마태복음 15장 있는 사람들 에는 엄청난 거리가 있습니다.
परमेश्वर उनके बीच अंतर करते हैं जो स्वर्ग में जा सकते हैं और जो स्वर्ग में नहीं जा सकते।
이 하나님께서는 나눠놓고 계십니다.
इस पृथ्वी पर समुद्र के किनारे की रेत की तरह है, असंख्य चर्च है। तो भी जब आप उनके आराधना के सभी तरीकों और धार्मिक प्रथाओं को देखें
많은 교회를 바라보게 되면 하나님
तो उनमें से कोई भी परमेश्वर की ओर से नहीं है।
전부
इसके बजाय वे सभी मनुष्य द्वारा सिखाए गए नियम है।
계명들입니다.
जैसे कि आप पहले से ही अच्छी तरह से जानते हैं, क्रिसमस और रविवार की आराधना ऐसी प्रथाएं हैं जो सूर्य देवता की उपासना से उत्पन्न हुई है, जिसकी रोम के लोग उपासना करते थे। ऐसे प्रथाओं का पालन करके मानव जाति जिन्होंने स्वर्ग में पाप किया और इस पृथ्वी पर निष्कासित कर दी गई थी, कभी भी पश्चाताप में नहीं आ सकती।
쫓겨내 회개할 수가 없는 것입니다.
आपका बहुत बहुत धन्यवाद।